स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel Today's Dawn Education में। तो दोस्तों, एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ हमेशा की तरह हम आपके सामने हाजिर हैं। और आज का हमारा टॉपिक है सूचना का अधिकार अधिनियम 2005। इस टॉपिक पर वीडियो बनाने के लिए बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था, सो मैंने सोचा क्यों ना इस पर वीडियो बनाया जाए। और अगर आप भी चाहते हैं कि कोई और टॉपिक पे जिस पे वीडियो बनाया जाए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की मैं पूरी कोशिश करूंगी। तो दोस्तों, आज इस नए टॉपिक की हम शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो है एक वीडियो में बहुत ढेर सारे MCQs को लाते हैं जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। इससे पहले हमने मनरेगा से और नाबार्ड से एंड पंचायती राज से इन सभी टॉपिक्स को फुली कवर किया है। और अगर आपने उन सारे वीडियोस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से आप उन सारे वीडियोस को देख सकते हैं। वो सारे वीडियोस हैं वन वीडियो, और वन वीडियो में बहुत ढेर सारे क्वेश्चंस को कवर किया गया है। और आज के इस वीडियो में भी हम बहुत ढेर सारे क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। ऑलमोस्ट सिक्सटी क्वेश्चंस हैं जिनको कि हम इस एक वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए बिना देर के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? ऑप्शन ए है 12 अक्टूबर 2005, ऑप्शन बी है 12 नवंबर 2005, ऑप्शन सी है 12 दिसंबर 2005 और ऑप्शन डी है 13 अक्टूबर 2005। तो इसमें आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 12 अक्टूबर 2005। अगर आप आंसर को गेस करना चाहते हैं तो आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम लोकसभा में कब पारित किया गया? ऑप्शन ए है 11 मई 2005, ऑप्शन बी है 12 मई 2005, ऑप्शन सी है 13 मई 2005 और ऑप्शन डी है 11 जून 2005। तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 11 मई 2005।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की किस धारा में सूचना के अधिकार को परिभाषित किया गया है? ऑप्शन ए है धारा दो जे, ऑप्शन बी है धारा दो के, ऑप्शन सी है धारा दो आई और ऑप्शन डी है धारा दो एच। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, धारा दो जे। ओके दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर हमें बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है। ओके, और आपके लिए कितना यूजफुल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, RTI के तहत सूचना कैसे प्राप्त कर सकते हैं? ऑप्शन ए है किसी कार्यवाही के रिकॉर्ड का निरीक्षण कर सकते हैं। सूचना की, ऑप्शन बी है सूचना की प्रतिलिपि कंप्यूटर में ले सकते हैं। ऑप्शन सी है सामग्री के नमूने को प्राप्त कर सकते हैं और ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सूचना दिए जाने से मना करने का आधार है? ऑप्शन ए है सूचना की प्रतिलिपि कंप्यूटर में ले सकते हैं। ऑप्शन बी है भारत की संप्रभुता एवं सुरक्षा व राज्य का हित। ऑप्शन सी है सामग्री के नमूने को प्राप्त कर सकते हैं। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, भारत की संप्रभुता एवं सुरक्षा व राज्य हित। इनमें से क्वेश्चन क्या है आपका, इनमें से कौन सूचना दिए जाने से मना करने का आधार है? यानी कि आपको जो है इस पे भी सूचना दी जा सकती है, इस पे भी दी जा सकती है, लेकिन आपको भारत की संप्रभुता और सुरक्षा के मद्देनजर जो भी चीजें हैं उसके विषय में आपको जो है कोई जानकारी उपलब्ध नहीं कराई जा सकती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी संस्था RTI के दायरे में नहीं आती? ऑप्शन ए है उच्चतम न्यायालय, ऑप्शन बी है उच्च न्यायालय, ऑप्शन सी है सुरक्षा एजेंसियां और ऑप्शन डी है भारत सरकार। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सुरक्षा एजेंसियां। जैसा कि आप क्वेश्चन को देख रहे हैं, इसमें पूछा क्या गया है, इनमें से कौन सी संस्था RTI के दायरे में नहीं आती है? यानी आप जो है उच्चतम न्यायालय से भी जानकारी ले सकते हैं, उच्च न्यायालय से भी ले सकते हैं, लेकिन सुरक्षा एजेंसियां जो है उसके विषय में, जैसे रॉ हो गई, आईबी हो गई, इसके विषय में आपको कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं कराई जाएगी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सुरक्षा एजेंसियां।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rti के तहत किनसे जानकारी प्राप्त की जा सकती है? ऑप्शन ए है इंडियन आर्मी, ऑप्शन बी है विदेशी गुप्त सूचना, ऑप्शन सी है निजी संस्थानों और ऑप्शन डी है सरकारी विभागों। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सरकारी विभागों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rti की धारा 6 के तहत सूचना प्राप्त करने के लिए क्या आवश्यक नहीं है? ऑप्शन ए है कारण, ऑप्शन बी है नाम व पता, ऑप्शन सी है व्यक्तिगत विवरण और ऑप्शन डी है ए और सी दोनों। तो क्वेश्चन पे गौर करेंगे। इसमें पूछा है धा, धारा 6 के तहत सूचना प्राप्त करने के लिए क्या आवश्यक नहीं है। तो दोस्तों इसमें जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और सी दोनों, यानी कि आपको कारण बताने की आवश्यकता नहीं है और आपको अपना व्यक्तिगत विवरण देने की आवश्यकता नहीं है अगर आप Rti से कोई सूचना प्राप्त करना चाहते हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, धारा 8 के तहत किस आधार पर सूचना देने से मना किया गया है? ऑप्शन ए है विदेशी सरकार से विश्वास में प्राप्त जानकारी, ऑप्शन बी है ऐसी सूचना जो भारत की संप्रभुता, एकता व अखंडता को प्रभावित करे, ऑप्शन सी है ऐसी सूचना जिससे किसी व्यक्ति का जीवन खतरे में पड़े और ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी, यानी कि विदेशी सरकार से जो विश्वास में प्राप्त की गई जानकारी है वो भी साझा नहीं की जा सकती है किसी से, और ऐसी सूचना जो भारत की एकता और अखंडता को प्रभावित करे ऐसी भी कोई जानकारी जो है नागरिकों को उपलब्ध नहीं कराई जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, Rti है, Rti, ओके, Rti 2005 के संबंध में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए है ये संपूर्ण भारत में लागू है, ऑप्शन बी है Rti केवल भारतीय नागरिकों के लिए उपलब्ध है, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट है Rti के तहत केंद्रीय सूचना आयोग का गठन किस धारा के तहत होता है?
ऑप्शन ए है धारा चौदह, ऑप्शन बी है धारा तेरह, ऑप्शन सी है धारा पंद्रह और ऑप्शन डी है धारा बारह। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी धारा बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, RTI की किस धारा में सूचना आयोग की शक्ति व कार्यों की चर्चा की गई है? ऑप्शन ए है धारा चौदह, ऑप्शन बी है धारा पंद्रह, ऑप्शन सी है धारा सोलह और ऑप्शन डी है धारा अठारह। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी धारा अठारह यानी एटीन। नेक्स्ट है, यदि कोई अधिकारी समय पर सूचना नहीं देता तो उस व्यक्ति पर जुर्माने का प्रावधान है, ये किस धारा से संबंधित है? ऑप्शन ए है धारा बीस, ऑप्शन बी है धारा इक्कीस, ऑप्शन सी है धारा बाईस और ऑप्शन डी है धारा तेईस। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए धारा बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, RTI की धारा उन्नीस किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है अपील से, ऑप्शन बी है सूचना अधिकार से, ऑप्शन सी है मुख्य सूचना आयुक्त से और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अपील से। RTI की धारा उन्नीस जो है अपील से संबंधित है। नेक्स्ट है, प्रथम अपील का निस्तारण अधिकतम कितने दिन के भीतर किया जाता है? ऑप्शन ए है पंद्रह दिन, ऑप्शन बी है पच्चीस दिन, ऑप्शन सी है तीस दिन और ऑप्शन डी है पैंतालीस दिन। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तीस दिन। प्रथम अपील का निस्तारण जो है तीस दिन के अंदर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए है राष्ट्रपति, ऑप्शन बी है प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी है राज्यपाल और ऑप्शन डी है उपराष्ट्रपति। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राज्यपाल। क्वेश्चन पे जरा गौर करिएगा, यहाँ पे पूछा है राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त की। तो जब हम राज्य की बात करते हैं तो राज्य में जो है मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति राज्यपाल करता है और सेम है सेम क्वेश्चन जो अगर हम केंद्र सरकार के बारे में पूछेंगे तो केंद्र में जो है मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। ओके, राष्ट्रपति करता है, ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rti दायर करने का माध्यम कौन सा है? ऑप्शन ए है लिखित रूप में या इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से, ऑप्शन बी है मौखिक रूप से, ऑप्शन सी है टेलीफोन के माध्यम से और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लिखित रूप में और इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से। यानी कि अगर कोई भी सूचना अगर आपको चाहिए है Rti के तहत आप सूचना कोई भी मांग रहे हैं तो आपको लिखित रूप में देना होगा, चाहे तो आप उसको लेटर में लिख के दें या फिर आप ईमेल करें, इसमें से दोनों माध्यम आप अपना सकते हैं, लेकिन मौखिक रूप में और टेलीफोन के माध्यम से आपको कोई भी सूचना उपलब्ध नहीं कराई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई व्यक्ति सूचना प्राप्त करने के लिए किस भाषा का प्रयोग कर सकता है? ऑप्शन ए है हिंदी या अंग्रेजी या शासकीय भाषा, ऑप्शन बी है केवल हिंदी, ऑप्शन सी है केवल अंग्रेजी और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हिंदी या अंग्रेजी या शासकीय भाषा, इसमें से कोई सी भी हो सकती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम यानी Rti के अधीन अभिलेख में क्या सम्मिलित नहीं है? इसमें पूछा है क्या सम्मिलित नहीं है, तो इसको हम ऑप्शन, ऑप्शन देखेंगे पहले। ऑप्शन ए है फाइल टिप्पण, ऑप्शन बी है कोई माइक्रोफिल्म, ऑप्शन सी है कोई हस्तलेख या दस्तावेज और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फाइल टिप्पण। फाइल टिप्पण इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा। और फाइल टिप्पण का मतलब क्या होता है, तो आप ऐसे समझ लीजिए कि जो विचाराधीन मामले होते हैं, तो विचाराधीन मामलों के विषय में आपको कोई सूचना उपलब्ध नहीं कराई जाएगी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा फाइल टिप्पण। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना प्राप्त करने के लिए सीडी डीवीडी के लिए कितने रुपए की राशि जमा करनी पड़ती है? ऑप्शन ए है दस रुपए, ऑप्शन बी है पचास रुपए, ऑप्शन सी है अस्सी रुपए और ऑप्शन डी है एक सौ बीस रुपए। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पचास रुपए। अब तो जो है सीडी और डीवीडी का यूज़ होता नहीं है, तो जिस भी माध्यम से आपको जो है या पेन ड्राइव में दे या फिर कोई मेमोरी कार्ड में दे, अगर इस माध्यम से भी आपको दी जाती है तो आपका शुल्क जो है पचास रुपये ही पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना प्रतिलिपि प्राप्त करने के लिए कितने रुपए की राशि देनी होती है? ऑप्शन ए है दो रुपए, ऑप्शन बी है पाँच रुपए, ऑप्शन सी है दस रुपए और ऑप्शन डी है बीस रुपए। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दो रुपए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, किस प्रकार के व्यक्ति सूचना मुफ्त में प्राप्त कर सकते हैं? ऑप्शन ए है अन्य पिछड़ा वर्ग, ऑप्शन बी है अनुसूचित जाति, ऑप्शन सी है अनुसूचित जनजाति और ऑप्शन डी है गरीबी रेखा से नीचे के व्यक्ति। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गरीबी रेखा से नीचे के व्यक्ति। ऐसे व्यक्ति जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करते हैं उनको जो है Rti में कोई शुल्क जमा नहीं करना पड़ेगा कोई भी जानकारी प्राप्त करने के लिए। ओके, सूचना प्राप्त करने के लिए आवेदन शुल्क कितना जमा होता है? ऑप्शन ए है पाँच रुपए, ऑप्शन बी है दस रुपए, ऑप्शन सी है पंद्रह रुपए और ऑप्शन डी है बीस रुपए। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दस रुपए। अगर आप भी कोई Rti दायर करना चाहते हैं तो आप दस रुपए शुल्क देकर की कोई भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर सूचना का संबंध मानवाधिकार उल्लंघन से है तो कितने दिन के भीतर सूचना दी जाएगी? ऑप्शन ए है पच्चीस दिन, ऑप्शन बी है तीस दिन, ऑप्शन सी है पैंतालीस दिन और ऑप्शन डी है नब्बे दिन। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी पैंतालीस दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना न देने पर संबंधित अधिकारी पर कितने राशि का दंड निर्धारित है? ऑप्शन ए है तीन सौ पचास रुपए, ऑप्शन बी है दो सौ पचास रुपए प्रतिदिन, ऑप्शन सी है एक सौ पचास रुपए प्रतिदिन और ऑप्शन डी है दो सौ रुपए प्रतिदिन। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दो सौ पचास रुपए प्रतिदिन। यानी सूचना जो अधिकारी उपलब्ध नहीं कराता है तो इस पर कितना जुर्माना हो सकता है उसको? प्रतिदिन का दो सौ पचास रुपए, यानी कुल मिलाकर इसको जो है पच्चीस हजार रुपए देय हो सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि सूचना व्यक्ति के जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित है तो कितने समय के भीतर निस्तारण होगा? ऑप्शन ए है तीस दिन, ऑप्शन बी है नब्बे दिन, ऑप्शन सी है पैंतालीस दिन और ऑप्शन डी है तीन दिन। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तीस दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rti के तहत आवेदक प्राप्त नहीं कर सकता, तो क्या प्राप्त नहीं कर सकता है? ऑप्शन ए है सरकारी निर्णय की प्रति प्राप्त करना, ऑप्शन बी है सरकारी दस्तावेज का निरीक्षण करना, ऑप्शन सी है गोपनीयता की सूचना। तो इसमें ऑप्शन डी जो है मिस हो गया है, तो कोई बात नहीं, आपका राइट आंसर इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गोपनीयता की सूचना। यानी कि अगर कोई आवेदक जो है Rti से गोपनीय सूचना को प्राप्त करना चाहता है तो इसके विषय में, जैसे मैंने पहले बताया, इसके विषय में जो है कोई सूचना उसको उपलब्ध नहीं कराई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rti 2005 के तहत नागरिकों को किस विषय में जानकारी उपलब्ध नहीं कराई जा सकती? ऑप्शन ए है खुफिया एजेंसी या सुरक्षा एजेंसियां, ऑप्शन बी है उच्च न्यायालय, ऑप्शन सी है उच्चतम न्यायालय और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो I think अब तक तो आप समझ ही चुके होंगे कि इसका राइट आंसर क्या होगा, क्योंकि इससे पहले भी हमने एक दो क्वेश्चन को सॉल्व किया है इधर। दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए खुफिया एजेंसी या सुरक्षा एजेंसियां। इसके विषय में नागरिकों को जो है कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं कराई जा सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना के अधिकार अधिनियम के उद्देश्य में क्या सही नहीं है? ऑप्शन ए है सरकार का दक्ष प्रचालन सुनिश्चित कराना, ऑप्शन बी है भ्रष्टाचार को रोकना और ऑप्शन सी है लोकतंत्रात्मक आदर्श की संप्रभुता को बनाए रखना और ऑप्शन डी है जीवन स्तर को ऊपर उठाना। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जीवन स्तर को ऊपर उठाना। तो सूचना का अधिकार अधिनियम जो है इसका उद्देश्य जीवन स्तर को ऊपर उठाना नहीं है, जबकि आपके इसमें जो तीनों ऑप्शंस दिए गए हैं ये इसका उद्देश्य है और ऑप्शन डी जो है इसका उद्देश्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में कितने देशों में Rti लागू है?
ऑप्शन ए है 50 देशों में, ऑप्शन बी है 60 देशों में, ऑप्शन सी है 70 देशों में और ऑप्शन डी है 80 देशों में। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 80 देशों में, जिसमें जो है स्वीडन देश सबसे पहले Rti लागू करने वाला देश है, स्वीडन। ओके, ये भी आप याद रखिएगा। और स्वीडन में जो है मुफ्त में और तत्काल सूचना उपलब्ध कराई जाती है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में मुफ्त और तत्काल सूचना देने का प्रावधान है? ऑप्शन ए है अमेरिका, ऑप्शन बी है नीदरलैंड, ऑप्शन सी है स्वीडन और ऑप्शन डी है डेनमार्क। तो जैसा मैंने पहले बताया, इसका राइट आंसर होगा option number C Sweden. Sweden में मुफ्त और तत्काल सूचना उपलब्ध कराने का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वप्रथम किस देश में सूचना का अधिकार कानून लागू किया गया? ऑप्शन ए है डेनमार्क, ऑप्शन बी है स्वीडन, ऑप्शन सी है अमेरिका और ऑप्शन डी है इजराइल। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B Sweden. Okay दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, Rti 2005 से पहले यह भारत के कितने राज्यों में लागू था? इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए है सात राज्यों में, ऑप्शन बी है आठ राज्यों में और ऑप्शन सी है नौ राज्यों में, ऑप्शन डी है दस राज्यों में। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नौ राज्यों में, जिसमें जो है सबसे पहला राज्य आपका है तमिलनाडु। तमिलनाडु में सबसे पहले जो है अपने भारत में सबसे पहले तमिलनाडु में इस कानून को यानी कि इस अधिनियम को लाया गया था 1997 में। 1997 में इस अधिनियम को सबसे पहले भारत के तमिलनाडु राज्य में लाया गया था, यह भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना की स्वतंत्रता विधेयक कब पारित किया गया? ऑप्शन ए है 2002, ऑप्शन बी है 2003, ऑप्शन सी है 2004 और ऑप्शन डी है 2005। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 2002। 2002 में सूचना की स्वतंत्रता विधेयक को है पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rti को राष्ट्रपति की मंजूरी कब मिली?
तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए है 12 मई 2005 को, ऑप्शन बी है 13 मई 2005, ऑप्शन सी है 15 जून 2005 और ऑप्शन डी है 14 जून 2005। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 15 जून 2005। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, RTI में कुल कितनी धाराएं यानी सेक्शंस और अध्याय यानी चैप्टर्स हैं? ऑप्शन ए है 32 धाराएं और 6 अध्याय, ऑप्शन बी है 31 धाराएं और 6 अध्याय, ऑप्शन सी है 31 धाराएं और 5 अध्याय, ऑप्शन डी है 31 धाराएं और 7 अध्याय। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा 31 धाराएं व 5 अध्याय। तो इस 31 धाराएं आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, 31 धाराएं और 5 अध्याय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस अधिनियम में नियम बनाने की केंद्र सरकार की शक्ति किस धारा के तहत उल्लिखित किया गया है? ऑप्शन ए है धारा 30, ऑप्शन बी है धारा 31, ऑप्शन सी है धारा 32 और ऑप्शन डी है धारा 33। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए धारा 30। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार किसको प्राप्त है? ऑप्शन ए है केवल भारतीय नागरिकों को, ऑप्शन बी है भारतीय व विदेशी नागरिकों को, ऑप्शन सी है केवल पिछड़ा वर्ग को और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए केवल भारतीय नागरिकों को। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, RTI के तहत लोक प्राधिकारियों का दायित्व किस धारा में उल्लिखित है? जो लोक प्राधिकारी हैं, लोक प्राधिकारियों का उल्लेख किस धारा में किया गया है? शायद से कोई क्वेश्चन छूट रहा है, नहीं नहीं सही है, कोई क्वेश्चन छूट नहीं रहा है। देखते हैं, RTI के तहत लोक प्राधिकारियों का दायित्व किस धारा में उल्लिखित है? ऑप्शन ए है धारा 4(1, ऑप्शन बी है धारा 4(2, ऑप्शन सी है धारा 4(3 और ऑप्शन डी है धारा 4(4। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए धारा चार एक। ओके दोस्तों, और इस पहले क्वेश्चन को देखते हैं। इस पहले क्वेश्चन में जो आपका राइट आंसर था केवल भारतीय नागरिकों को, ये आपकी धारा तीन में दिया गया है। ओके, ये भी आप याद रखिएगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, सूचना का अधिकार अधिनियम भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? ऑप्शन ए है अनुच्छेद चौदह, ऑप्शन बी है अनुच्छेद उन्नीस, ऑप्शन सी है अनुच्छेद बत्तीस और ऑप्शन डी है अनुच्छेद पच्चीस। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद उन्नीस। अनुच्छेद उन्नीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम को लागू करने से उत्पन्न होने वाली कठिनाइयों से निपटने की शक्ति किसे प्राप्त है? तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए है सर्वोच्च न्यायालय को, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति को, ऑप्शन सी है केंद्र सरकार को और ऑप्शन डी है राज्य सरकार को। तो दोस्तों, इससे उत्पन्न होने वाली कठिनाइयों से निपटने के लिए जो शक्ति मिली हुई है वो मिली है केंद्र सरकार को। तो ऑप्शन ऑप्शन इसमें सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rti के अंतर्गत सूचना मांगने पर सूचना उपलब्ध कराना आवश्यक है, इस ये जो धारा है वो किससे संबंधित है? इसमें जो है ऑप्शन ए है धारा पाँच, ऑप्शन बी है धारा छः, ऑप्शन सी है धारा सात और ऑप्शन डी है धारा आठ। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी धारा सात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना आयुक्त व मुख्य सूचना आयुक्त को हटाए जाने का प्रावधान किस धारा में है? ऑप्शन ए है धारा चौदह, ऑप्शन बी है धारा पंद्रह, ऑप्शन सी है धारा सोलह और ऑप्शन डी है धारा अठारह। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए धारा चौदह। धारा चौदह में जो है मुख्य सूचना आयुक्त व जितने भी सूचना आयुक्त हैं उनको हटाए जाने का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, राज्य सूचना आयोग का उल्लेख किस धारा में है? ऑप्शन ए है अध्याय चार और धारा पंद्रह, ऑप्शन बी है अध्याय पाँच और धारा पंद्रह, ऑप्शन सी है अध्याय तीन और धारा पंद्रह और ऑप्शन डी है अध्याय तीन और धारा पंद्रह, ऑप्शन डी है अध्याय चार और धारा सोलह।
तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अध्याय चार और धारा पंद्रह। तो किस ऑप्शन में है ये? ऑप्शन ए में है अध्याय चार और धारा पंद्रह। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, सूचना आयोग में कितने सूचना आयुक्त होते हैं? ऑप्शन ए है एक मुख्य सूचना आयुक्त और दस से कम अन्य, यानी दस से कम ही होने चाहिए, दस से अधिक नहीं। ऑप्शन बी है दो मुख्य सूचना आयुक्त और पांच से कम अन्य। ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक मुख्य सूचना आयुक्त और दस से कम अन्य, यानी एक आपका मुख्य सूचना आयुक्त होगा और दस व्यक्तियों से कम जो है अन्य मुख्य अन्य सूचना आयुक्तों की संख्या होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, राज्य सूचना आयुक्त को उसके पद से कौन हटा सकता है? ऑप्शन ए है राज्यपाल, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति, ऑप्शन सी है संसद और ऑप्शन डी है मुख्य न्यायाधीश। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राज्यपाल। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को थम्स अप भी करते चलिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम कब लागू हुआ? ऑप्शन ए है सत्रह अक्टूबर 2002, ऑप्शन बी है सत्रह अक्टूबर 2003, ऑप्शन सी है अठारह सॉरी सत्रह अक्टूबर 2001 और ऑप्शन डी है सत्रह अक्टूबर सन 2000। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सत्रह अक्टूबर सन 2000। सत्रह अक्टूबर सन 2000 में सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम को लाया गया। ओके, नेक्स्ट है, यदि किसी नागरिक को RTI के तहत अपील का दूसरा उपाय समाप्त हो गया है तो वह संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन उच्चतम न्यायालय में जा सकता है? ऑप्शन ए है अनुच्छेद 21 के तहत, ऑप्शन बी है अनुच्छेद 32 के तहत, ऑप्शन सी है अनुच्छेद 19 के तहत और ऑप्शन डी है अनुच्छेद 14 के तहत। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 32 के तहत। ओके, इसी अनुच्छेद 32 को जो है बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा है, ये भी आप पॉइंट याद रखिएगा। यानी संवैधानिक उपचारों का अधिकार इसमें दिया गया है। नेक्स्ट है, RTI सबसे पहले किस राज्य में लागू किया गया? ऑप्शन ए है केरल, ऑप्शन बी है कर्नाटक और ऑप्शन सी है महाराष्ट्र, ऑप्शन डी है तमिलनाडु। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A, sorry option number D Tamil Nadu. जैसा मैंने पहले क्वेश्चन में बताया, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। RTI सबसे पहले भारत के तमिलनाडु राज्य में लागू किया गया था और वो भी कब लागू किया गया था? 1997 में। 1997 में जो है ये आपका अधिनियम तमिलनाडु सरकार ने लाया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, RTI में संशोधन कब किया गया? ऑप्शन ए है 2018 में, ऑप्शन बी है 2019 में, ऑप्शन बी ऑप्शन सी है 2020 में और ऑप्शन डी है 2021 में। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2019 में। 2019 में जो है RTI में संशोधन किया गया और संशोधन करके जो है इसमें क्या ऐड किया गया, किस विषय में संशोधन किया गया, तो ये जो संशोधन था वो मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल और उसके वेतन से संबंधित था। कार्यकाल और उसके वेतन से संबंधित था ये संशोधन 2019, यहाँ पे 2019 है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। 2019 में RTI में संशोधन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? ऑप्शन ए है वजाहत हबीबुल्ला, ऑप्शन बी है A N Tiwari, option C है दीपक संधू और ऑप्शन डी है सुषमा सिंह। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A Wajahat Habibullah. Wajahat Habibullah Bharat के पहले मुख्य सूचना आयुक्त थे। ओके, साथ ही साथ आप ये भी याद रखिए कि जो दीपक संधू हैं ये भारत की पहली मुख्य सूचना आयुक्त थी महिला कैटेगरी में। ओके, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली महिला मुख्य सूचना आयुक्त कौन थी? तो जैसा मैंने अभी बताया, दीपक संधू जो है भारत की पहली महिला मुख्य सूचना आयुक्त रही हैं। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A Deepak Sandhu. Next question है, केंद्रीय सूचना आयोग का मुख्यालय कहाँ है?
ऑप्शन ए है मुंबई, ऑप्शन बी है बंगलुरु, ऑप्शन सी है नई दिल्ली और ऑप्शन डी है पुणे। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नई दिल्ली। केंद्रीय सूचना आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 54, केंद्रीय मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन ए है प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति, ऑप्शन सी है राज्यपाल और ऑप्शन डी है संसद। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति जो है एक समिति के सिफारिश पर मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति करता है और उस समिति के जो समिति का जो अध्यक्ष होता है वो होता है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री जो है उस समिति का अध्यक्ष होता है और इसी समिति के सिफारिश पर राष्ट्रपति मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति करता है। और एक और पॉइंट जो है आप याद रखिएगा कि जो भी मुख्य सूचना आयुक्त एक बार बन जाता है उसकी पुनर्नियुक्ति नहीं होती है, यानी कि अगर वो दोबारा जो है मुख्य सूचना आयुक्त बनना चाहे तो वो नहीं बन सकता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय सूचना आयोग किस प्रकार का निकाय है? ऑप्शन ए है संवैधानिक, ऑप्शन बी है गैर संवैधानिक, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गैर संवैधानिक। केंद्रीय सूचना आयोग जो है एक गैर संवैधानिक निकाय है। वो कैसे? क्योंकि इसका संविधान में कोई उल्लेख नहीं किया गया है और जो है ये एक अधिनियम बना है जो कि संसद में पास किया गया है। जो संसद जो भी आ, कानून लेकर आती है वो एक एक्ट होता है जिसका कि संविधान में कोई उल्लेख नहीं होता है, तो एक ये गैर संवैधानिक निकाय हो जाता है संसद में बनने की वजह से। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2019 का संशोधन किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है कार्यकाल व वेतन भत्तों से, ऑप्शन बी है मुख्य सूचना आयुक्त की उपयुक्तता से, ऑप्शन सी है सरकारी निकाय बनाने से और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कार्यकाल और वेतन भत्तों से। कार्यकाल जो है इसका पहले पाँच वर्ष का होता था और जब ये 2019 में इसमें संशोधन किया गया तो उसमें जो है इसका कार्यकाल घटा करके तीन वर्ष कर दिया गया। ओके, मुख्य चुनाव आयुक्त के बराबर जो है इसके वेतन और भत्ते होते थे, लेकिन जो है 2019 के बाद जब इसमें संशोधन हुआ तो भारत सरकार ने जो है इस नियम को बदल दिया और ये सारे मामले जो है भारत सरकार के अधीन है, वो अपनी इच्छा से उसको जो है वेतन और भत्ते दे सकती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में केंद्रीय सूचना आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? ऑप्शन ए है वजाहत हबीबुल्ला, ऑप्शन बी है यशवर्धन कुमार सिन्हा, ऑप्शन सी है राजीव कुमार और ऑप्शन डी है रजनीश कुमार। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Yashvardhan Kumar Sinha. Yashvardhan Kumar Sinha आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये वर्तमान में केंद्रीय सूचना आयोग के अध्यक्ष हैं, यानी मुख्य सूचना आयुक्त। बहुत सारे लोग जो है मुख्य सूचना आयुक्त और मुख्य चुनाव आयुक्त में जो है कंफ्यूज हो जाते हैं। सरसरी निगाह में जो है वो मुख्य सूचना आयुक्त को चुनाव आयुक्त समझ बैठते हैं। तो बिल्कुल आप ऐसी गलती बिल्कुल मत करिएगा, बिल्कुल क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय सूचना आयोग में मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल पाँच से घटाकर कितना कर दिया गया है? तो जैसा मैंने पहले बताया 2019 के संशोधन में इसका कार्यकाल घटाकर पाँच वर्ष से तीन वर्ष कर दिया गया है। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तीन वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का मुख्य सूचना आयुक्त अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? ऑप्शन ए है उपराष्ट्रपति, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति, ऑप्शन सी है लोकसभा के अध्यक्ष को और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति को। मुख्य सूचना आयुक्त अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को सौंपता है और यही बात अगर राज्य के संबंध में पूछी जाए तो इसमें आपका आंसर होगा राज्यपाल। राज्य में राज्यपाल और केंद्र में राष्ट्रपति। ओके, नेक्स्ट है, भारत का मुख्य सूचना आयुक्त का वेतन व सेवा शर्तें कौन निर्धारित करता है? तो इसमें आपका ऑप्शन ए है केंद्र सरकार, ऑप्शन बी है राज्य सरकार, ऑप्शन सी है सर्वोच्च न्यायालय और ऑप्शन डी है लोकसभा। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केंद्र सरकार। ये आपका लास्ट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 60। और इस वन वीडियो में हमने 60 क्वेश्चंस को जो है कवर किया है। अगर आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और ये वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। और हाँ, इस वीडियो को पसंद आया तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलना। और अगर आप कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके वो टॉपिक हमें ज़रूर बताइएगा और उस टॉपिक पे हम वीडियो डेवलप करने की पूरी कोशिश करेंगे, जैसे हमने इस वीडियो को डेवलप किया है, वन वीडियो और ढेर सारे MCQs। ओके दोस्तों, तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए keep learning, be connected and देखते रहिए Today's dawn education.